हेलो फ्रेंड स्वागत करती हूं आप सभी का अपने रजनीज किचन चैनल में आज हम लाए हैं के एफसी फ्राइड चिकन बहुत ही मज़ेदा रेसिपी है आप मेरी इस रेसिपी को पूरी देखना बहुती सिंपल इसी वे मैंने कैसे के एफसी फ्राइड चिकन घर पर ही बनाए हैं यहाप बैंने बावल में दो बड़े चमच सोया साउस लिया है फिर ये टोमैटो सोश है जो भी दो बड़े चमच है काली मिर्च पाउडर है ये भी दो चमच लिये हैं यह जिंजर गालिक पेस्ट है, आप घर में भी पेस्ट यार कर सकते हैं, लेकिन यह पैक्ट पेस्ट, रेडिमेट पेस्ट है, यह भी दो चमज है, नमक भी दो चमज, स्वाद अनुसार, यह 1 kg चिकन है, इसमें ज़्यादा लेक पीस है, क्योंकि KFC फ्राइड चिकन लेक पी इसके बाद मैंने इसमें, किचिन किंग, मैजिक, मैगी मसाला डाला है, अब इन्हें सबको अच्छे से मिक्स करके, अब मैं इसको फ्रीज करने रखूंगी, यहाँ पर मैंने यह mixture त्यार करना है All purpose दो cup मैंने floor लिया है जिसमें मैंने दो बड़े चमच corn floor के डाले है फिर इसमें आधा चमच हल्दी डालूंगी और एक चमच लाल मिर्च पाउडर और एक चमच नमक अब इसे अच्छ से mix कर लेंगे हम यह असल में coating हम बना रहे हैं KFC जो like piece हमने इस प्राइट करने है यह जो mixture मैंने त्यार किया है इसको coat करना है उसके ओपर यह magnet करके मैंने कम से कम 4 गहंटे के बाद मैंने इसे निकाला है अब मैं इस mixture में इसको coat करूँगी इस mixture को अच्छ से mix कर लें अब मैं धीरे धीरे करके इस mixture इस पर coat करूँगी अब एक बाउल में पानी लेने के बाद यह जो मैंने piece पर जो floor लगाया था mixture लगाया था इसको पानी में dip करूँगी लगभग 15 seconds के लिए फिर इसको मैं उसी mixture में द्वरा coat करके इस तरह मैं सारे pieces रख लूँगी अब यहाँ पर मैंने जास पर कढ़ाई लिए है यह non-stick कढ़ाई यूज करें तो जादा best रहेगा क्योंकि जो pieces है वो मैंने लगभग 20 minute के लिए fry करने है बहार से crispy हो जाएंगे और अंदर से एकदम soft इसे हमने बड़े तरीके से हल्ट पल्ट करना है किसी चीज की help से इसे हल्ट पल्ट कीजिए नहीं तो जो इसकी उपर की coating है वो उदर भी सकती है तो लीजिए हमारे ये फियर से स्टाइल फ्राइड चिकन पीस बनकर त्यार होगी है तो वियर्ज अगर आपको मेरी ये रेस्पी अची लगी तो लाइक करके जूब बताना और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जूरू करना तो इस तरह मैं अच्छी ची रेस्पी आपके लिए लेकर आती रहूंगी तो ये देखिए ये जो पीसेस है इन्हें जो एक्स्ट्र ऑइल है मैं इसको फिश्यू पेपर की मदद से अब्सर्व कर लूँगी अब इसको आप मियोनीज के साथ सर्व कीजिए तो जल्दी ही में नेक्स्ट वीडियो में एकच्छी सी रेस्पी के साथ आऊंगी ये देखिए किस तरह ये अंदर से एकदम पक चुके हैं और भार से एकदम क्रिस्पी हैं मेरे KFC स्टाइल चिकन लेक पीस बनकर त्यार हो गए हैं थैंक यू फ्रेंड्स कि अश्यार हो गए हैं